चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारी economics की सीरीज चल रही थी, इसका पार्ट नंबर 16। अभी तक हम लोग 15 पार्ट देख चुके हैं, जिन लोगों ने नहीं देखे वो जाकर के देख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक आई बटन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करिए, जो थ्री डॉट के बगल में होता है, तो हमारी पूरी सीरीज आपको मिल जाएगी। अभी तक हम लोग क्या देख चुके हैं, हमने ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट देख लिया। अब लोग हम लोग स्टार्ट करते हैं नॉन ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट के बारे में। ओके, अभी तक हम लोग क्या देख रहे थे, हम लोग देख रहे थे जो आरबीआई है वो अर्थव्यवस्था में तरलता है उसको कैसे कम ज़्यादा करती है, कम ज़्यादा कैसे करती है, इसके लिए कुछ टूल्स का उपयोग करती होगी ना। उसके पास कोई जादू मंत्र तो है नहीं, बोलेगी तो अर्थव्यवस्था में पैसा कम ज़्यादा हो जाएगा। तो उन्हीं टूल्स का हमने क्लासिफिकेशन किया था। क्लासिफिकेशन करके हमने ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट के बारे में पढ़ लिया था, इन दोनों के बारे में पढ़ लिया था लास्ट वीडियो में। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं नॉन ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट के बारे में। देखिए ये काफ़ी फनी तरह से मैं आपको समझाऊंगा और बहुत ही मज़ा आने वाला है। ओके, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं नॉन ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट के बारे में। अगर हम नॉन ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट की बात करें, हम इसे तीन भागों में बांट करके देख सकते हैं। एक हेलीकॉप्टर ड्रॉपर, दूसरा है हेलीकॉप्टर होवर और तीसरा है नेगेटिव इंटरेस्ट रेट। हम तीनों के बारे में बहुत अच्छे से अभी बात करेंगे। तो पहले स्टोरी सुनिए। पहला जो टूल है इसका उपयोग आरबीआई कब करती है, मतलब सेंट्रल बैंक कब करती है, तो इसकी स्टोरी सुनिए। जब देखिए अर्थव्यवस्था में आरबीआई इसका उपयोग कब करती है, जब अर्थव्यवस्था में तरलता बहुत कम हो जाए, मतलब कम हो गई तो कोई बात नहीं, बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, तब स्थिति उत्पन्न होती है मंदी की। किसकी स्थिति उत्पन्न होती है? मंदी की। और मंदी की स्थिति में क्या होता है कि लोगों के पास पैसा नहीं बचता है, बेरोजगारी उत्पन्न होने लगती है, आर्थिक समृद्धि बहुत तेजी से नीचे जाती है। तो मंदी, जब आप लोगों ने सुना होगा ग्लोबल लेवल पर एक बार मंदी आई थी 2008 के करीब में, यूएसए था, उसकी स्थिति बहुत खराब हो गई थी। ओके, तो मंदी का मतलब क्या है? अब मैं आपसे पूछता हूँ मंदी का मतलब क्या है? निषेचन भी इसको बोलते हैं, यानी कि निषेचन का मतलब क्या है कि अर्थव्यवस्था में तरलता बहुत कम हो गई। तरलता क्यों कम हो गई? क्योंकि लोगों के पास अर्थव्यवस्था में आकर के वो पैसे खर्च ही नहीं कर रहे हैं, उनके पास पैसे हैं ही नहीं। अब देखिए मंदी क्यों उत्पन्न हुई? क्योंकि तरलता नहीं। तरलता क्यों नहीं? क्योंकि लोग पैसे खर्च नहीं कर रहे। पैसे खर्च क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि लोगों के पास पैसा ही नहीं है। इसका क्या मतलब हुआ? लोगों के पास पैसा नहीं है। अब आपको ये मंदी खत्म करना है। देखिए मैं आपको स्टोरी सुना रहा हूँ, इसको अच्छे से सुनिए, अभी आपको ये क्लियर हो जाएगा। अभी आपको मंदी खत्म करनी है, मैं आपसे बोल रहा हूँ। तो आप लोग अगर इसके बारे में नहीं पढ़े ना, फिर भी तो कॉमन सेंस से बता सकते हैं कि इस मंदी को खत्म करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस तरलता को बढ़ाना पड़ेगा। इस तरलता को बढ़ाने के लिए क्या करना होगा, अर्थव्यवस्था में लोग पैसा खर्च करें। तो पैसा कैसे खर्च करेंगे, उनके पास पैसा होना भी तो चाहिए। तो आपको ये पैसे देने पड़ेंगे ना लोगों को। अब ये पैसे कैसे देंगे, इसी के लिए एक टूल है, हेलीकॉप्टर ड्रॉपर या हेलीकॉप्टर होवर। ओके, अब इसके नाम से ही आपको देखिए सब कुछ याद हो जाएगा, कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। देखिए ध्यान से स्टोरी ही सुनिए। इसका नाम है हेलीकॉप्टर। देखिए दो वर्ड है, एक हेलीकॉप्टर और दूसरा ड्रॉपर। ड्रॉ ड्रॉपर का मतलब आप जानते हैं कि छिड़काव करना। ओके, अब हेलीकॉप्टर के द्वारा हम क्या कर रहे हैं, छिड़काव कर रहे हैं, लेकिन किसका, पैसे का छिड़काव कर रहे हैं। अब देखिए कितनी अच्छी बात है, आप सो रहे हैं ढेर सारा पैसा आ जाएगा अभी। ओके, तो इसको दो नामों से जान, जाना जाता है, एक तो हेलीकॉप्टर ड्रॉपर या फिर हेलीकॉप्टर मनी भी इसको बोलते हैं। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखिए बहुत फनी तरीके से मैं आपको पढ़ाऊंगा, ये पूरा लेक्चर है। देखिए अब देखिए इसका क्या मतलब हुआ, ये हेलीकॉप्टर है एक तरह से, ये पैसा जा करके लोगों में ऐसे बांट दे। ओके, पैसा ऐसे बांट दे तो इसी को क्या कहेंगे, हेलीकॉप्टर मनी कहेंगे। ओके, अब देखिए क्या हुआ यहाँ पर। अब ऐसे आप सो रहे हैं, मान लीजिए हेलीकॉप्टर आया और ढेर सारा ऐसा पैसा आपके घर के ऊपर छोड़ के चला गया। अब रातों रात ऐसे आप अमीर हो जाएंगे। अब अमीर हो गए, इसका मतलब क्या हुआ, आपके पास बहुत पैसा आ गया ना। अब पैसा हम अपनी जेब में तो नहीं रखेंगे, अब इस पैसे को ले जाकर के खर्च करेंगे। खर्च कहाँ करेंगे, इस अर्थव्यवस्था में करेंगे। जब अर्थव्यवस्था में पैसा खर्च करेंगे, सभी लोगों के पास पैसा आएगा। आपके घर पे तो हेलीकॉप्टर पर्सनली नहीं डाल के जाएगा ना, सबके घर पे डाल के जाएगा। तो सब लोग जाएंगे इस अर्थव्यवस्था में पैसे खर्च करेंगे, तो क्या होगी, एक तरह से तरलता फिर से उत्पन्न हुई ना। तरलता जब उत्पन्न होगी तो ये मंदी की स्थिति खत्म हो जाएगी। जब मंदी की स्थिति खत्म हो जाएगी फिर से रोजगार का सृजन होगा। क्यों? क्योंकि लोग जाकर के डिमांड कर रहे हैं, डिमांड कर रहे हैं, किसकी डिमांड कर रहे हैं, कुछ प्रोडक्ट ही तो होगा, प्रोडक्ट होगा ना, तो इसी प्रोडक्ट की तो डिमांड करेंगे। जब इस प्रोडक्ट की डिमांड करेंगे तो इसका उत्पादन भी तो करना पड़ेगा, हमें प्रोडक्शन भी तो करना पड़ेगा। प्रोडक्शन के लिए हमें किसकी जरूरत पड़ेगी, मजदूरों की जरूरत पड़ेगी ना। जब मजदूरों की जरूरत पड़ेगी तो हमें यहाँ पर क्या उत्पन्न होंगे, रोजगार उत्पन्न होंगे। जब रोजगार उत्पन्न होंगे, लोगों के पास पैसा आएगा, जो रोजगार लेंगे जाकर के, इनके पास भी तो पैसा आएगा, तो ये भी अपना पैसा खर्च करेंगे, तो ये साइकिल चलता रहेगा। अब देश में क्या आ जाएगी, आर्थिक आर्थिक समृद्धि उत्पन्न होगी। ओके, आर्थिक समृद्धि क्यों उत्पन्न हो रही है, सब जाकर के अपना पैसा खर्च कर रहे हैं तो लोगों की आय बढ़ रही है, देश की जो जीडीपी है वो बढ़ रही है। जब देश की जीडीपी बढ़ती है तो हम इसे क्या कहते हैं, आर्थिक समृद्धि कहते हैं। और हमारे किसी भी देश के लिए बहुत ही अच्छा संकेत होता है। ओके, तो क्या क्या मतलब हुआ इसका, जब आर्थिक मंदी की स्थिति उत्पन्न होती है तब हम किसका उपयोग करते हैं, हेलीकॉप्टर ड्रॉपर का। हम हेलीकॉप्टर ड्रॉपर का यूज कब करते हैं, देखिए ये नॉन ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट है। जब ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जब वो अर्थव्यवस्था पे काम करना बंद कर जाते हैं, तभी हम इसका उपयोग करते हैं। मतलब इमरजेंसी में सिर्फ आरबीआई इसका उपयोग करेगी। आरबीआई कौन है, सेंट्रल बैंक है हमारी, तो सेंट्रल बैंक इसका उपयोग करती है। अब देखिए इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। अभी तक तो मैंने आपको स्टोरी सुनाई, अब इसके बारे में जान लीजिए। हेलीकॉप्टर ड्रॉपर क्या है, हेलीकॉप्टर ड्रॉपर क्या है, मतलब कि लोगों के पास प्रत्यक्ष रूप से पैसा पहुंचाना। इसका तात्पर्य क्या हुआ, लोगों के पास जो सरकार है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट है वो डायरेक्ट पैसा पहुंचाए। इसका क्या मतलब हुआ? डायरेक्ट पैसा का वितरण हुआ ना मतलब। ओके, अब इस वर्ड का सबसे पहले किसने उपयोग किया, ये कुछ फैक्ट हैं, देख लीजिए। जो बैन थे इन्होंने सबसे पहले उपयोग किया था इस वर्ड का। ओके, लेकिन जो अवधारणा थी, जो मैंने अभी आपको स्टोरी सुनाई, इस ये स्टोरी किसने बताई थी, मतलब ये अवधारणा किसने दी थी? मिल्टन जी थे। ओके, मिल्टन जी ने ये पहली बार इस अवधारणा को दिया था कि लोगों के पास मंदी को हमें हटाने के लिए लोगों को डायरेक्ट पैसा देना पड़ेगा। ये ऐसी स्टोरी किसने सुनाई? मिल्टन जी ने सुनाई। तो बहुत अच्छी, आप लोग भी सोच रहे होंगे हमारे साथ पैसा हो, हम रात में सो रहे हो ढेर सारा पैसा आ जाए तो कितनी अच्छी बात है। और इन्हें इसीलिए नोबेल पुरस्कार भी मिला था 1968 में, इन्हें नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया। कौन से नोबेल पुरस्कार से? अर्थशास्त्र में। ओके, आप देखिए इस अवधारणा के बारे में, देखिए इस अवधारणा के अनुसार जो मैंने अभी बताया था सेम होगी वही स्टोरी। इसमें तरलता को बढ़ाने के लिए अब आपको साइंटिफिक रूप से पढ़ना है। अभी तक तो मैंने ऐसे जर्नली आम बोलचाल की भाषा में आपको समझाया, अब इसको आपको साइंटिफिक रूप में पढ़ना है कि तरलता को बढ़ाने के लिए केंद्रीय बैंक मुद्रा का वितरण करती है, प्रत्यक्ष रूप से मुद्रा का वितरण करती है। अब मुद्रा का वितरण जरूरी नहीं कि वो हेलीकॉप्टर से करे, ये तो हमने नाम दे दिया ना, वो घर घर जाकर के भी दे सकती है, लोगों के बैंक अकाउंट में भी दे सकती है, किसी भी तरह वो पहुंचा सकती है। ओके, तो सीधे जो मुद्रा का वितरण है वो कैसे करे? सीधे आम उपभोक्ताओं में करे। ओके, कैसे करे? सीधे आम उपभोक्ता हैं उनमें करे। अब भाई जो केंद्रीय बैंक है उसके पास पैसा इतना थोड़ी ना है, वो किसको कितना पैसा देगी। अब इससे क्या होगा, उसको घाटा होगा ना, उसके पास नोटों की कमी आ जाएगी। अब इस घाटे की पूर्ति करने के लिए वो क्या करेगी, नए नोट जारी करेगी, नए नोट जारी करेगी। क्या करेगी? नया नोट जारी करेगी। कब? जब वो मुद्रा का वितरण करेगी, उसके पास पैसा खत्म होने लगेगा। जब पैसा खत्म होने लगेगा तो इस घाटे की पूर्ति के लिए नया नोट जारी करेगी। तो आपको एक बात समझ में आई ना कि एक ये लिमिट है इसकी, कब तक वो नया नोट जारी करेगी, कब तक नया नोट जारी करेगी। तो आपको ये समझ में आ गया ना कि इसकी एक लिमिटेशन है, इसका हम उपयोग सीमित स्तर पर कर सकते हैं, लेकिन ये क्या है, एक आदर्श संकल्पना है। कैसी संकल्पना है? आदर्श संकल्पना है। और आदर्श संकल्पना है तो अब क्या होगा कि गवर्नमेंट ऐसे सबको जा जाकर फ्री में पैसे बांटेगी? ऐसा नहीं होगा। इसकी जगह पे वो क्या करेगी, वेलफेयर, जो कल्याणकारी योजनाएं हैं, जो कल्याणकारी योजनाएं हैं उसमें खर्च बढ़ा देती है इसकी जगह पर। ओके, तो ये ज़्यादा अच्छा टूल है। अब देखो क्या होगा, इससे लोग तो आलसी हो जाएंगे और वैसे ही हमारे देश के लोग काम नहीं करना चाहते। अब ऐसे लोगों को फ्री में पैसा मिलने लगेगा तो वो काम करने क्यों जाएंगे, वो कहेंगे हम मार्केट क्यों जाएं काम करके, तो प्रोडक्शन तो होगा ही नहीं ना। जब सबके पास पैसा आ जाएगा तो प्रोडक्शन नहीं होगा ना, प्रोडक्शन नहीं होगा ना, प्रोडक्शन नहीं होगा तो गवर्नमेंट क्या करेगी, डायरेक्ट पैसा नहीं बांटेगी, बल्कि क्या करेगी, कल्याणकारी योजनाएं जो वेलफेयर स्कीम्स होती हैं इनमें पैसा का ज्यादा निवेश करेगी, ज्यादा से ज्यादा निवेश करना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करना चाहिए। तो इससे दो लाभ होंगे। दो लाभ क्या होंगे, जब वो वेलफेयर में पैसे को बढ़ाएगी, नंबर एक आधारभूत संरचना का निर्माण होगा, आधारभूत संरचना का निर्माण होगा, और नंबर दो क्या होगा, लोगों के लिए रोजगार भी मिलेगा। जब रोजगार मिलेगा तो लोगों के पास पैसा आ रहा है ना, इस पैसे का खर्च भी होगा। तो देखिए पहली वाली कंडीशन है जिसमें डायरेक्ट जाकर के फ्री में लोगों को पैसा दिया जा रहा है, तो प्रोडक्शन नहीं होगा, क्योंकि हर किसी के पास पैसा है, वो फैक्ट्री में जाकर के क्यों ऐसे काम करेगा, जाकर के नहीं करेगा ना। तो क्या करती है गवर्नमेंट, ये आदर्श संकल्पना है, तो इसकी जगह पे गवर्नमेंट क्या करती है, जो वेलफेयर योजनाएं होती हैं, मतलब कल्याणकारी योजनाएं होती हैं, इनमें पैसा बढ़ा देती है, बहुत ज्यादा खर्च करती है। अब देखो यही कंडीशन जब अमेरिका में आई थी, अब अमेरिका का भी उदाहरण सुन लीजिए। जब अमेरिका में यूएसए में ऐसा हुआ था, अब वो भी वेलफेयर में पैसा खर्च करना चाहती थी। अब यूएसए की गवर्नमेंट, यहाँ पर सुनो, यूएसए का बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि यूएसए की गवर्नमेंट थी वो भी चाह रही थी भैया हम डायरेक्ट पैसा ना बांटे, डायरेक्ट पैसा ना बांट के बल्कि वेलफेयर योजनाएं हैं इनमें पैसा दे ज्यादा। लेकिन वहां पर आधारभूत संरचना पहले से ही थी, और जो अमेरिका था वहां पर पहले से रोड सड़क सड़क सब कुछ बना हुआ था। अब वो सोच रहे थे हम आधारभूत संरचना में अब निर्माण क्या करें, पहले ही हमारे पास सब कुछ है। ओके, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने रोड को दोबारा से तोड़ा, जो सड़क थी सड़क थी इसको पहले तोड़ा, इसको पहले तोड़ा और फिर बनाया। और इसी तरह उसने पुल थे, पुल को भी पहले तोड़ा फिर बनाया। उसने ऐसे ही काम किया। जब उसने ऐसा किया तो उससे दो फायदे हुए, एक तो नई चीजों का आधारभूत संरचना थी, उनकी एज फिर से बढ़ जाएगी ना, जैसे वो पुरानी हो चुकी थी, थी तो सारी आधारभूत सुविधाएं, लेकिन वो पुरानी हो गई थी ना, उनकी एज बढ़ गई। और दूसरा क्या था, लोगों के लिए रोजगार मिला। जब लोगों के लिए रोजगार मिला तो वो मंदी की स्थिति से उभरने लगा। और लेकिन यहाँ पर सेंट्रल, जो बाकी सेंट्रल बैंक थी उसको घटा हुआ था, उसकी पूर्ति के लिए उसने नए नोट जारी किए। क्या किए, नए नोट जारी किए। ओके, तो यूएसए में देखिए कंडीशन थोड़ी अलग थी, क्योंकि वहां पर आधारभूत संरचनाएं पहले से ही थी। हमारे यहाँ है, इसकी संभावना बहुत है कि हम आधारभूत संरचना को कितना भी निर्भर कर सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ ये बहुत कम है। तो आप लोग समझ गए हेलीकॉप्टर ड्रॉपर क्या है, मतलब इसके नाम से ही आप बता देंगे कि लोगों को डायरेक्ट पैसा बांटा जाए। और ये अवधारणा किसने दी थी, पहली बार शब्द किसने यूज किया था, ये भी आप लोग समझ गए। और इसकी जो घाटा होगा, जब पैसे बांटे जाएंगे भैया तो घाटा होगा ना, तो घाटे की पूर्ति के लिए क्या किया जाता है, नया नोट जारी किया जाता है। अब हम लोग देखते हैं हेलीकॉप्टर होवर। देखिए हेलीकॉप्टर होवर है, इसका मतलब होता है वैक्यूम क्लीनर। देखिए इसका मतलब होता है वैक्यूम क्लीनर। अब इसका उपयोग कब किया जाता है, इसके भी एक स्टोरी सुन लीजिए, तब आप इसको कभी भी नहीं भूलेंगे। जैसे इसका उपयोग मंदी की स्थिति में किया जाता है, मतलब तरलता को बढ़ाने के लिए किया जाता है। ओके, इसका उपयोग कब किया जाएगा, इसका उपयोग तब किया जाता है, देखिए अर्थव्यवस्था में दो तरह का धन होता है, एक होता है व्हाइट मनी, एक होता है व्हाइट मनी और दूसरा होता है ब्लैक मनी। देखिए व्हाइट मनी होता है, इस पर आरबीआई का कंट्रोल होता है, इस पर आरबीआई का कंट्रोल होता है, लेकिन जो ब्लैक मनी होती है उस पर आरबीआई का कंट्रोल नहीं होता है, क्योंकि वो तो बैंकिंग व्यवस्था में है ही नहीं। लोगों ने तो अपनी तिजोरी में उसको रखा है और बैंक को तो उसने बताया ही नहीं है ना कि हमारे पास पैसा है। जिसके पास ब्लैक मनी होती है वो क्या गवर्नमेंट सरकार को बताती है कि हमारे पास एक करोड़ रुपया है, एक करोड़ रुपया है, वो कि ब्लैक मनी में नहीं बताता ना, वो तो चोरी छुपे हवाला के रूप में कहीं भी रखेगा। ओके, तो ब्लैक मनी होती है वो आरबीआई के नियंत्रण से बाहर होती है, लेकिन वो चाहती है, अब देखिए तरलता यहाँ पर बढ़ गई है, यहाँ पर तरलता बढ़ गई है, अब वो तरलता कम करना चाह रही है, तो वो तरलता कौन सी कम कर सकती है, सिर्फ जो व्हाइट मनी है इसी को तो कम ज्यादा कर सकती है, लेकिन एक बहुत बड़ा अमाउंट है जो ब्लैक मनी के रूप में है, ब्लैक मनी के रूप में भी बहुत बड़ा अमाउंट है, इसको तो वो कम ज्यादा कर ही नहीं पा रही है। तो इसके लिए वो क्या करती है, इस ब्लैक मनी को सोखने के लिए, मतलब जो काना, काला धन होता है जिसको समानांतर अर्थव्यवस्था के नाम से भी जाना जाता है, इसको सोखने के लिए वो किसका उपयोग करती है, हेलीकॉप्टर होवर का, जिसका मतलब होता है वैक्यूम क्लीनर। अब देखिए वैक्यूम क्लीनर से आप लोग समझ जाएंगे कि मैंने एक स्टोरी सुनाई और एक कैसे। देखिए वैक्यूम क्लीनर होता है, इसका नाम वैक्यूम क्लीनर क्यों पड़ा अब ये आपको समझ में आ जाएगा। जैसे ये वैक्यूम क्लीनर होता है, आप जानते हैं इससे हम लोग सफाई करते हैं। ओके, अब देखिए ये वैक्यूम क्लीनर ऐसा होता है, इससे आप कहीं से भी धूल गर्द होगी वो सक कर लेगा, जो यहाँ पर धूल गर्द होगी उसको सक कर लेगा। जैसे आप झाड़ू से, किसी भी झाड़ू से आप निकालना चाहते हैं, शायद ये कोने की जो कोने में पड़ी हुई गर्द नहीं निकाल सकते ना, धूल नहीं निकाल सकते, लेकिन इस वैक्यूम क्लीनर होता है, इसके अलग अलग एक्सटेंशंस आते हैं आगे, आप ऐसा पतला वाला, चौड़ा वाला, लंबा वाला, तो उसको लगा करके आप किसी भी हिस्से से, सोफे के नीचे भी इसको डालेंगे और ऐसे ऐसे घुमाएंगे तो सारी धूल क्या कर लेगा, खींच लेगा। तो इसी तरह वो भी आरबीआई क्या करती है, एक ऐसे उपकरण का उपयोग करती है जहां पर जिसकी उसकी पहुंच नहीं होती है, वो इसके माध्यम से इस काले धन को भी सोख लेती है। इस काले धन को क्या कर लेती है, सोख लेती है। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, देखिए बहुत अच्छे से। देखिए जैसे कि आमिर खान, मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ। जैसे आमिर खान, ये किस स्टोरी का है आप लोग समझ के होंगे। देखिए जब आमिर खान होता है वो डिलीवरी करता है, उस वक्त उसकी वहां पर पहुंच नहीं हो पाती है, तो वो क्या करता है, इस वैक्यूम क्लीनर का ही उपयोग करता है ना। इस वैक्यूम क्लीनर के, इस वैक्यूम क्लीनर से वो एक ऐसा उपकरण बनाता है जिससे वो बेबी की आराम से डिलीवरी कर पाता है। यानी इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर जो आमिर खान था इसकी पहुंच नहीं थी, तो इसने क्या किया, एक ऐसा उपकरण बनाया किसके माध्यम से, एक वैक्यूम क्लीनर के माध्यम से, जिससे वो क्या कर सकता है, आराम से डिलीवरी कर पाता है। अब इसी तरह समझिए कि ये आमिर खान की आरबीआई है, क्या है, आरबीआई है। आप लोग इस मूवी का नाम बताइए अगर आपको पता हो। देखिए ये आरबीआई है। अब इसका क्या था, आरबीआई आमिर खान की तरह आरबीआई था, इसकी भी पहुंच नहीं थी कहाँ, ब्लैक मनी में।
ब्लैक मनी थी, यहाँ पर उसकी पहुंच नहीं थी। तो आरबीआई ने भी क्या किया, इस आमिर खान की तरह सोचा, उसने सोचा मैं एक वैक्यूम क्लीनर टाइप का एक उपकरण लेके आती हूँ और इस ब्लैक मनी को ऐसे सक कर लेती हूँ, इस ब्लैक मनी को इस तरह से सक कर लेती हूँ, जिससे क्या होगा कि अर्थव्यवस्था में तरलता, अर्थव्यवस्था में तरलता कम हो जाएगी ना। तो उसने भी आमिर खान की तरह सोचा और उसने सोचा कि मेरी पहुंच नहीं है, लेकिन इस मेरे पास एक उपकरण है जिसका नाम है हेलीकॉप्टर होवर, इसका उपयोग करके मैं इसको सक कर लूंगी और तरलता को कम कर दूंगी। इसीलिए वो इसका उपयोग करती है और इसीलिए इसका नाम पड़ा है वैक्यूम क्लीनर की तरह होता है, इसलिए हेलीकॉप्टर होवर इसका नाम पड़ा है। तो आप लोग समझ गए। अब इसकी स्टोरी जो रियल है वो सुन लीजिए। देखिए समानता क्या होता है, जो पारंपरिक उपकरण थे, जो हमने ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट देखे थे, उनके माध्यम से बैंकिंग व्यवस्था में जो धन होता है इसी को आरबीआई कम ज़्यादा कर पाती है। लेकिन जो बैंकिंग व्यवस्था से बाहर होता है काले धन के रूप में, उसको नियंत्रित नहीं कर पाती है। अब इसके नियंत्रण के लिए वो क्या करती है, इस उपकरण का उपयोग करती है। जैसे कि अब मैं आपको एक एग्जांपल दूं, आप सोचेंगे ऐसा कौन सा उपकरण है, किसका उपयोग करती है। आपने सुना होगा विमुद्रीकरण के बारे में, विमुद्रीकरण के बारे में आप देखिए आरबीआई ने क्या किया, विमुद्रीकरण कर दिया। अब विमुद्रीकरण कर दिया, अब आपके पास हजार का जो नोट होगा वो चाहे आपने कोपचे में रखा हो, कहीं भी रखा हो, एक मटकी में रखा हो, वो तो बेकार ही हो जाएगा ना। एक तरह से उसको क्या कर लिया उसने, सक कर लिया। विमुद्रीकरण के समय मोदी जी ने क्या किया, 500 और 1000 के जो नोट थे उसको क्या कर दिया, बंद कर दिया। ओके, तो जो विमुद्री विमुद्रीकरण है, डीमोनेटाइजेशन है, वो किसका उपकरण है, हेलीकॉप्टर होवर का ही है, जिसके माध्यम से क्या किया, अर्थव्यवस्था में जो काला धन था उसको सोखने की कोशिश की ना, किसने, सेंट्रल बैंक ने। किसने, सेंट्रल बैंक ने इसको सक करने की कोशिश की और उसने किसी भी अर्थव्यवस्था में पैसा हो, मतलब चाहे वो मटकी में रखा हुआ हो, चाहे बैंकिंग व्यवस्था में हो, कहीं भी ये पैसा हो, वो खराब हो गया, मतलब उसको सोख लिया एक तरह से। तो आप लोग समझ गए कि विमुद्रीकरण अगर जैसे गवर्नमेंट ने किया तो वो किसका उपकरण था, हेलीकॉप्टर होवर का था। क्यों? क्योंकि जो ब्लैक मनी होती है वो आरबीआई के नियंत्रण से बाहर होती है, तो इसीलिए उसने इसका उपयोग किया। तो आपको एग्जाम्पल भी पता चल गया कि बैंक क्या कर सकती है, किसके माध्यम से इसका उपयोग कर सकती है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं निगेटिव इंटरेस्ट रेट। हम देखते हैं नेगेटिव इंटरेस्ट रेट। देखिए ये क्या होता है, इसमें इसको दो प्रारूपों में जारी किया जाता है। अगर नेगेटिव इंटरेस्ट रेट क्या होता है, मैं आपको एक स्टोरी थोड़ी सी सुना देता हूँ। जैसे जैसे बैंक है कोई, ओके, बैंक है, बैंक के पास कुल जमा राशि एक हजार रुपये है। अब एक हजार रुपये बैंक के पास जमा राशि है। अब बैंक को इस पर क्या देना चाहिए, ब्याज देना चाहिए ना, इस जमा राशि पर ब्याज देती है, बल्कि ब्याज देने की जगह वो इसमें कटौती कर ले, ब्याज नहीं दे रही है बल्कि इसकी जगह पर कटौती कर ले, तो इसी को कहते हैं नेगेटिव इंटरेस्ट रेट। मतलब ब्याज तो नहीं दे रही है बल्कि उल्टा कटौती कर ले रही है। इसका क्या मतलब हुआ, इधर पप्पू है, ओके, इधर ये पप्पू है, इसके पास सौ रुपए हैं, इसके पास सौ रुपए हैं, ये गया बेचारा बैंक के पास, ये गया बैंक के पास सौ रुपए जमा करने, सौ रुपए क्या करने गया, जमा करने गया। और बैंक ने सौ रुपए ले लिए। अब इसको तो लगा बैंक हमको ब्याज देगी, कुछ दिनों में एक सौ चार रुपये हो जाएगा, लेकिन बैंक ने कहा भैया हम इंटरेस्ट नहीं देते बल्कि हम हम लोग नेगेटिव इंटरेस्ट रेट लगाते हैं, हम आपके बल्कि चार परसेंट वार्षिक ब्याज दर से पैसे काटेंगे। मतलब अगले साल अगर आप इसको लेने आएंगे तो कितना रुपये मिलेगा, सिर्फ आपको छियानवे रुपये मिलेगा, छियानवे रुपये रिटर्न मिलेगा। मतलब माइनस में कर लिए, चार रुपये थे वो बैंक ने अपने पास ही रख लेगा, चार रुपये बैंक अपने पास रख लेगा। तो इसी को क्या कहते हैं, नेगेटिव इंटरेस्ट रेट। अब देखिए इसमें क्या वर्ड है, एक नेगेटिव, नेगेटिव का मतलब होता है नकारात्मक, इंटरेस्ट का मतलब होता है ब्याज, क्या मतलब होता है ब्याज, और रेट का मतलब होता है दर। यानी कि इसमें नेगेटिव ब्याज दर है ना, नेगेटिव ब्याज दर का मतलब क्या हुआ, इसमें पैसा देने की जगह बल्कि बैंक काट लेगी। अब इसको दो लोग काट सकते हैं, अगर इसे सेंट्रल बैंक काटती है, मतलब देश की केंद्रीय बैंक काटती है, तो ये मौद्रिक नीतियों का हिस्सा है, तो ये मौद्रिक नीतियों का हिस्सा है। देखिए अगर इसे केंद्रीय बैंक काटेगी तो इसे कहते हैं मौद्रिक नीतियों का हिस्सा है, लेकिन इसे कोऑपरेटिव बैंक्स जैसे वाणिज्यिक बैंकें होती हैं ये भी काट सकती है, लेकिन ये मौद्रिक नीतियों का हिस्सा नहीं है। जैसे एग्जाम्पल के रूप में बताऊं, जैसे कि जापान है, जापान है, जापान की केंद्रीय बैंक इसी का उपयोग करती है नेगेटिव इंटरेस्ट रेट का। ओके, वो कुल जमा राशि का zero point one zero percent काट लेती है, इतना ब्याज दर काट लेती है, माइनस में कर देती है। ओके, तो ये क्या है, जब जापान इसका उपयोग कर रहा है तो इसको क्या कहेंगे, ये मौद्रिक नीतियां यानी कि जो मॉनेटरी पॉलिसी है इसका हिस्सा है। लेकिन कुछ कोऑपरेटिव बैंक्स होती हैं वो भी ऐसा करती हैं। जैसे कि अगर मैं आपको एग्जांपल दूं स्विट्जरलैंड का, स्विट्जरलैंड है, इस जो यहाँ पर बैंक है आपने सुना होगा स्विस बैंक के बारे में। स्विस बैंक में अगर आप अपना खाता खुलाएंगे तो वो पैसे नहीं देगी बल्कि आपकी जमा राशि में से कुछ पैसे काट लेगी। तो ये मौद्रिक नीतियों का हिस्सा नहीं है। क्यों? क्योंकि ये वाणिज्यिक बैंक कर रही है ना, ये तो एक प्राइवेट बैंक है ना, ये तो अपने लाभ को सुनिश्चित करने के लिए कर रही है। लेकिन ये किस लिए कर रही है, ये तरलता को कम करने के लिए कर रही है। अगर केंद्रीय बैंक ऐसा करेगी तो उसका उद्देश्य क्या होगा, उसका उद्देश्य होगा कि हम तरलता को कम करना चाह रहे हैं, तरलता को कम करना चाह रहे हैं। लेकिन वाणिज्यिक बैंक है वो तो लाभ के लिए काम करती है ना, वो तो अपना लाभ सुनिश्चित करने के लिए ऐसा कर रही है। अब स्विट्जरलैंड में हम जैसे गरीब लोग तो खाता खुलाने नहीं जाएंगे, यहाँ पर अरबों खरबों जो ऐसे बड़े बड़े लोग होते हैं वो खुलाते हैं, लाखों का ट्रांजेक्शन करते हैं। इसीलिए वो क्या करती है, वो जो स्विट्जरलैंड है ना ये बहुत ही कम लोगों के लिए ब्याज देती है। <clears throat> तो इसका लाभ कहाँ से होगा, यहाँ से ही होगा। क्यों? जैसे आपने मैंने आपको बताया था करंट अकाउंट के बारे में, करंट अकाउंट में क्या होता है, करंट अकाउंट में ब्याज नहीं मिलता है ना, लेकिन इसमें एक लाभ होता है, इसमें ब्याज तो नहीं मिलता, एक लाभ होता है कि आप एक दिन में कितने भी ट्रांजेक्शन कर सकते हो, एक बार में कितना भी पैसा निकाल सकते हो, कितना भी डाल सकते हो। तो जो स्विट्जरलैंड है ना, ये बहुत बड़ी बैंक है। यहाँ पर बिजनेसमैन लोग, जो बिजनेसमैन लोग हैं, ये लोग खाते खुलाते हैं ना जाकर के, तो इन्हें कभी कभार ऐसी जरूरत पड़ जाती है सारा पैसा ये आकर के अपना निकाल लें, सारा एकदम डाल दें, ओके, कितने भी ट्रांजेक्शन करें। तो स्विट्जरलैंड होती है, ये समानता लोगों के लिए ऋण नहीं देती है, ये ज़्यादा से ज़्यादा पैसा अपने पास रखती है, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा होता है, रुपए होता है, वो क्या रखेगी, अपने पास रखेगी, तो इसको घाटा होगा ना, इसका भैया खर्च भी तो जा रहा है, इसकी बिल्डिंग का पैसा हो गया है, यहाँ पर कर्मचारी हैं, सुरक्षा का है, बहुत पैसा जा रहा है ना। तो इसीलिए जो अपने लोग होते हैं कहते हैं तुम्हारा पैसा सुरक्षित है और कितना भी आकर के निकाल डाल सकते हो, इसीलिए आपकी जो जमा राशि है उसका कुछ परसेंट हमें दो भैया, तभी तुमको फायदा होगा, तभी तो हम तुम्हारा पैसा सुरक्षित रख पाएंगे। तो स्विट्जरलैंड वाली जो बैंक है, स्विस बैंक है, अगर वो ऐसा कर रही है तो ये मौद्रिक नीतियों का हिस्सा नहीं है। लेकिन जैसे कि केंद्रीय बैंक है, जैसे हमारे देश की आरबीआई ऐसा करे तो वो किसका हिस्सा है, मौद्रिक नीतियों का हिस्सा है। ओके, मौद्रिक नीतियों का हिस्सा है। तो आप लोग समझ गए इन तीनों के बारे में। हेलीकॉप्टर ड्रॉपर मतलब इसमें पैसा का क्या करती किया जाता है, डायरेक्ट प्रत्यक्ष रूप से लोगों को बांटा जाता है। इसके द्वारा कब इसका उपयोग किया जाता है, मंदी की स्थिति में इसका उपयोग किया जाता है। ओके, और इसका उपयोग कब किया जाता है, जब काला धन ज्यादा हो जाए, काला धन जब ज्यादा हो जाए, अब इसको सक करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। और इसका उपयोग कब किया जाता है, इसमें तरलता है, तरलता कम करने के लिए। देखिए देखिए इसमें दो तरह से किया जाता है, मैंने अभी भी बताया आपको कि अगर वाणिज्यिक बैंक ऐसा करती है तो वो मौद्रिक नीतियों का हिस्सा नहीं है, वो अपने लाभ सुनिश्चित करने के लिए कर रही है। लेकिन केंद्रीय बैंक ऐसा कर रही है तो वो क्या कर रही है, तरलता को कम करने के लिए ऐसा कर रही है। तो आप लोग समझ गए ना। आप, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। देखिए मैं आपको पूरी जो इकोनॉमिक्स है वो स्टोरी के फॉर्म में ऐसे ही समझाता हूँ, मजाक के जैसे आप एकदम कॉमेडी वीडियो देखते हो और फिर भी आपको सब कुछ समझ में आ जाता है। तो मैं आपका इतना सपोर्ट कर रहा हूँ, तो आप भी सपोर्ट करिए, एक बार चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। ओके, चलिए मैं इस वीडियो को यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ। अपनी जो नेक्स्ट वीडियो है वो आपको कल मिल जाएंगी।